स्टूलेंट सब्सक्राइब एंड प्रेस दा बेल आइकन टू नेवर में सब वीडियो फ्राम टू आयाइटियम् आप देखी हैं हमारे पास दो लाइन्स हैं एक ये और एक ये बोल दिया कि वो पैरलल है और आपको A और B में रिलेशन्चिप कैल्कुलेट करना है ठीक है तो लिख लेते हैं दोनों एक्वेशन्स को इस इक्वल टू जीरो फॉर्माट में माइनस तू इस इक्वल टू जीरो इसको अंदर लेगा है और यहाँ पे लिख लिए ठीक है ये क्या दी गई है कि ये पैरलल है ये कैसे हम लोग ने लिख दिया हम लोग जानते है for parallel lines coefficient of x and coefficient of y are in same ratio ये parallel lines के लिए true दा वैसे एक slope method भी है इसको y is equal to mx plus c format में लाईए इसको y is equal to mx plus c format में लाईए दोनों की slopes को बोल दीजे बराबर है और तब भी आप लगबग इसी तरह का expression में आ जाएगे same answer आपका आएगा इसके पहले मैंने playlist में उपर आप देखिएगा कि upload कर रखा है एक method जहां पर p की value calculate करनी है वह वाला सवाल उसमें दोनों methods को मैंने compare करके दिखाया यहां पर trick method किया है और यहां पर book method किया यह भी बोला है कि अगर आपको एक या दो marks का आए तो trick method करिए दो या तीन marks का आये तो book method करिए दो marks common हो गया तो दो marks में आपको एक्जाम में ही decision लेना होगा कि हमें क्या करना है दोनों method में कोई marks आपके cut नहीं कर सकता स्कूल में भले कड़ जा है लेकिन board में नहीं कटेंगे ओके चलिए और यह हो गया है तो इसके बाद a multiplied by minus b 2 multiplied by 3 तो minus ab is equal to 6 ab is equal to minus 6 यह हमारा expression book में आपको यह दिया हुआ ab plus 6 is equal to 0 भी कर सकते बट equation नहीं बनानी है तो यह हमारा final answer हो गया बच्चों कर सकते बच्चों